यहाँ से जब ये पुल बन जाएगा तो हमारे यहाँ का ये एक टापू के तरह ये जो है हमारा ये गांव जो है ये टापू के तरह ही चारों तरफ लगभग में 5-6 फीट पानी लगभग 4-5 महीने भरा रहता है।
हम्म।
यहाँ तक की है कि कोई दूसरे गांव की शादी करने के लिए भी नहीं आता है। बन जाने से लोगों की सारी दिक्कतें समस्या हल हो जाएगी और पुल बन जाने से सभी लोग ट्रैक्टर ट्राली हर कुछ वाहन आता रहेगा हमेशा। हमारे की बच्चे जो है शिक्षा दीक्षा पाने के लिए बाहर जाएंगे, निकास ही नहीं है, 5-6 महीने जा ही नहीं पाते हैं।
धन्यवाद।
आज तो हमारे विधानसभा के चुनाव में हमारा चुनावी वादा था और उसको मैंने पूरा किया है। हमने सोचा था कि मेरे सपनों का श्रावस्ती होगा और कौन सा मैंने सपना देखा था कि हमारे यहाँ तमाम ऐसे पुल हैं छोटे छोटे जो नहीं बने हुए हैं, तमाम सीता द्वार ऐसा पर्यटक स्थल है जहाँ पे विकसित नहीं हुआ है, तमाम रोडें हैं। हमने
ये क्षेत्र जो था आज 70 साल से विकास से अछूता था।
जब से मैं विधायक बना हूँ एक वर्ष में मैंने 62 किलोमीटर की डामरीकरण रोड बनवाया है और ये दूसरा पुल है जिसका मैं उद्घाटन कर रहा हूँ। अभी एक हफ्ता पहले मैंने सिसवारा घाट पे वहाँ हसना भारी के पास मैंने पुल का उद्घाटन किया है, जिसके ठेकेदार प्रेम कुमार शुक्ला थे। दूसरा पुल मैंने मिथिलेश शुक्ला जी बना रहे हैं, मलौना खसियारी में इसका शिलान्यास हुआ है। 5 पुल मेरे और वरीयता पर हैं, नदी के इस पार के पांचों पुल हैं और वो पुल शीघ्र ही उसका धन आवंटित हो जाने पर उसका काम करवा दिया जाएगा। और आने के तर्ज पे 5 साल के बाद, आप जब 5 साल के बाद श्रावस्ती में आएंगे तो श्रावस्ती विधानसभा आपको अमेठी की तर्ज पे दिखाई देगा। ये मेरा संकल्प है, यही मेरा सपना है। धन्यवाद।